अपनी पहली फिल्म में हिना खान का हीरो बने गई यह पॉपलर अभिनेता देखे तस्वीरे दोस्तों जब से यह कबर आई है कि हिना खान फिल्म में नजर आने वाली है तभी से उनके फैंस उनके इस फिल्म को लेकर काफी एक्साइटिड हो चुके हैं आपको बता दे कि हिना के आने वाले फिलिम का नाम लाइन से इस फिलिम में हिना खान बॉलिवूट के दिगज अभिनेतरी फरीज जलाल के साथ इसके इन शेयर करने वाली है और अब फिलिम के हीरो की तलाश भी खतम हो चुकी है बॉलिवूट के एक वेबसाइट के जानकारी के मताबिक अभिनेतर रिशी भुटानी इस फिलिम में हिना संग रोमांस करेंगे आपको बता दे कि रिशी भुटानी साल 2009 में फिलिम बोलो राम से अपना डेब्यू कर चुके है साल 2017 में आई फिलिम राम रतन में अभिनेतर डेजी साके शाथ भी देखा गया था अगर फिलिम में रिशी भुटानी के किर्दार की बात करें तो वो हिना खान के एक दूर के रिश्तेदार के रोल में दिखाई देंगे जो आखिर में हिना से शादी रचाएंगे बता दे कि जब इस सिलसले में रिशी से बात की गई तो उन्होंने फिल्म में अपने होने पर मोहर लगाते हुए कहा कि मुझे इस फिल्म का हिस्सा बनने में काफी अच्छा लग रहा है फिल्म में मेरा किर्दार काफी अच्छा है मैं एक पाकिस्तानी लड़के का किर्दान निभा रहा हूँ आपको बता दे कि रिसी से जब हिना खान के साथ काम करने को लेकर पूछा गया तो उन्होंने कहा कि वो एक बहुत अच्छी इंसान है मैं अभी बस इतना कह सकता हूँ कि हिना इस्तारडम के साथ सेट पर नहीं आती बलके एक कलाकार की तरह सेट पर एंट्री करती है जो कि सबसे अच्छी बात है बता दे कि फिल्म की शूटिंग इन दिनों कस्मीर में हो रही है हिना खान अपने इस आने वाली फिल्म को लेकर काफी उत्साही थे क्योंकि एक महिला परधान फिल्म है इसके अलावा फिल्म की कहानी भीड़भार वाले शेहरों की बज़ाए कश्मीर में सूट हो रही है इसलिए भी हिना खान ने इस फिल्म को साइन किया है क्योंकि वे खुद कश्मीर से बिलोंग करती है तो अब देखना काफी दिल्चस्प होगा कि टीवी से इतनी लोगपिरे होने के बाद फिल्म से लोगों के दिलों पर क्या छाप छोड़ती है हिना खान दोस्तों बॉलिवो से जुड़ी सभी अपडेट को सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले